वेलकम टो माई चैनल कैसे हैं आप लोग आई होब बहुत अच्छे होंगे दसेरा पुझा अच्छी तरह से बीत गया आप लोग का कैसा गया कमेंट में जरूर बताईएगा उसके बाद से जस्ट आज दसमी के बाद तो आज मेरे घर में सफाई सुरू हो गया है तो इसलिए कि ऐसा होता है जो बहुत लेट से हम लोग स्टार्ट करते हैं और लाश तक रह जाता है और कुछ-कुछ बाकी ही रह जाता है तो यह मुझे पसंद नहीं आ रहा था और मेरे हस्बेंड को भी जल्दी था घर का पैंटिंग का तो प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है जो उपर पर था गंदगी वह सब साफ हो चुका है और नीचे का आप लोगो दिखाती हूं किस तरह से हुआ है तो निकालना पड़ा है तो चलिए चलते हैं बेक कमरा देखती हूं वो जो दिख रहा है आप लोग को प्लेश, एक मिनिट, वो प्लेश साफ हो चुपा है, यह हो चुपा है, मकडी जाले निकल चुके हैं, और यह कांचका है, वो भी साफ Culk под दिखाती हूं आप और ये पलंग को उठा दिया गया है वरना नहीं हो पाता ये देखे सीजन की वज़े से पप्डी बाहर हो गया था पप्डी निकल चुका था तो इसको भी इसको भी निकाला गया है ये देखे पप्डी इस तरह से निकला है तो इसको और अच्छी तरह से निकाल दिया गया ह यह देखिए तो पलंग वलंग इसी के वज़े से हटाना पड़ा और बहुत ज्यादा निकला बहुत ज्यादा मात्र में गंदा निकला और यह देखिए कांचवला साफ हो चुका है मेरा पूजा पे का बाकी है वो तो लास्ट में करूंगी इसके बाद यह सब सब बाकी यह इधर का प्लेस बाकी है और अलमारी के उपर भी हो चुका है डेक वगएरा सब ज्ढ़ जोड हो गया है तो अभी बहुत सफाई बाकी है और जो नया रेंग मेरा बना था खिड़की के पास में उसको उस सब को निकाल करके ज्ढ़ जोड हो रहा है और यह देखिए कर दो हो हो हाँ और हमारा प्लान था कि हम आधे दिवाल को मारेंगे क्योंकि जहाँ जहाँ दाग है सिर्फ होई पर मारेंगे पर अच्छा नहीं लग रहा था दो कलर का लग रहा था यह मैच नहीं हुआ अच्छी तरह पूरी तरह से तो हमें पूरे रूम को ही मारना पड़ रहा है तो यह देखिए पहले आधे मार के देखे फिर चेक किये तो दो रंग लगा तो फिर पूरे दिवाल को मारा जा रहा है अब आपको दिख रहा है सेम नहीं तो दो भागों में दो कलर में दिखता आप लोगों को तो आगे कै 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 या यहर थार जब आह है कै ये खिरस वार बाता है अ है कै ये ले कै ये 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 जाज अची वार शब इण किजिए है झाल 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 यह देखें पूजावला भी खाली करके हम लोगों ने माड़ दिया और यह जो सफेद दाग देख रहा है आप लोगों को इस पुट्टी मारी हूं क्योंकि बीच से सिमेंट छोड़ दिया था तो इसलिए पुट्टी मार करके इसको बराबर की हूँ लेवल पे और यह देखें उपर का उपर का भी हो चुका है तो इस पर फिर से मैं कलर मारूंगी और यह देखिए रेंक एक साइड हमारा घर भी सजते जा रहा है देखिए रेंक अच्छी तरह से सजा चुकी हूँ सफाई सब करके डबे भी साफ हो चुके हैं घर में अगर कुछ भी हो तो इन लोगों को मस्ती सूशती है इधर से उधर बहुत इन लोग का मन लग रहा है तो वीडियो करूंगी और वैसे भी अभी हमारा काम खतम नहीं हुआ है पर वीडियो लंबा हो जाएगा तो आप लोग के साथ सेयर की कि इंदे सेरा कुजा के बाद दिखावली की तैयारी चलने लगी मेरी और और बहुत बाकी है बहुत काम बाकी है तो आगे-आगे मैं जैसे-जैसे सफाई करती जाओंगी आप लोग संसेयर करती जाओंगी तो चलती हूं वाबाय